नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Adobe Character Animator 2020 के बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पे, ये जो कैरेक्टर है ये जो है ढोल बजा रहा है और इसका देखिए एक जो ढोल जब बजता है तो इसके जो लाइन का जो आर्ट किया गया है आप देख सकते हैं, वाइट कलर का जो लाइन है कुछ इस टाइप से जैसे लग रहा है कि ये ढोल जो है बज रहा है। किस टाइप से क्रिएट किया गया है आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो Subscribe करना ना भूलें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेके आऊं तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों मैं क्या करता हूं, पहले यहाँ से जो भी ये कैरेक्टर से मैं क्रिएट किया हूँ इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से मैंने इसको डिलीट कर दिया। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा मैं Illustrator में दिखाता हूँ कि लेयर को मैंने कैसे अरेंज किया है इसको बनाने के लिए। मैं यहाँ से भी इसको डिलीट कर देता हूँ और स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि कैसे मैंने इसको क्रिएट किया हूँ। तो हम थोड़ा सा Illustrator में देखते हैं, इसके लेयर को समझते हैं। जैसा कि देखिए यहाँ पे हेड पार्ट में मैंने कुछ भी नहीं किया, हेड पार्ट जैसे था पहले से वैसे ही बना हुआ है। हमने क्या किया, अभी पीछे के वीडियो में Trigger के बारे में दिखाए थे, Trigger का यूज कैसे करते हैं। तो यहाँ पे भी मैंने इसके हैंड का जो पार्ट होता है इसको मैंने Trigger बनाया हूँ। क्या हुआ कि Trigger तो मैं आप पीछे के वीडियो में देख सकते हैं कैसे क्रिएट किया गया। मैंने इसके हाथ जो है देखिए यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप से हाथ को मैंने क्रिएट किया हूँ। इसी टाइप से लेफ्ट हैंड में भी मैंने इस टाइप से क्रिएट किया हुआ हूँ और इसको मैंने Trigger के थ्रू वहाँ पे सेट किया कि उसके जो हाथ जो है जब ढोलक पे बजाने के लिए। तो ये मैं जो है हाथ क्रिएट कर लिया था। अभी मैं इसको यहाँ से एक डिफ़ॉल्ट को ऑन करता हूँ और इसी टाइप से यहाँ पे भी मैं इसको डिफ़ॉल्ट ऑन करता हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक ड्रम का एक लेयर बनाया हूँ, जो ये लेयर था ड्रम का। आप अलग से भी लेयर आप जाके Character Animator में भी सेट कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको यहाँ पे इसलिए सेट किया कि इसका जो पूरा बॉडी है वो पीछे की ओर है, लेकिन इसका हैंड जो है इसके ऊपर आना चाहिए, इसीलिए मैंने इसको ड्रम को यहाँ पे सेट किया था। तो आप इसके लिए भी लेयर एक बना सकते हैं किसी भी तरीके का।
और इस ड्रम को मैंने क्या किया, इसके पूरे बॉडी के ऊपर रखा, लेकिन जो हैंड पार्ट है उसके जो है पीछे रखा। उसके बाद क्या करते हैं हमने, जब ये लाइन जो होता है, ये लाइन मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने एक लाइन ड्रॉ किया हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस टाइप से लाइन ड्रॉ किया हूँ। जब ये चले तो पहले छोटा फिर बड़ा बड़ा इस टाइप से। तो आप किसी भी तरीके से लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे जो ड्रॉ किया था कि पहले छोटा रो हो, देखिए तीन लेयर यहाँ पे बना रखा हूँ। इस लाइन के अंदर तीन लेयर बना हुआ है। जो पहला लेयर है अभी दिखाता हूँ मैं आपको, देखिए पहले ये स्टेप आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा। तो इस टाइप से आप लेयर को बना लीजिए। और हम जो है वहाँ पे एक ऑप्शन है, मैं आप ये दिखाता हूँ। इसी टाइप से जो दूसरा जो लाइन है इसको मैं लाइन टू कर देता हूँ, यहाँ पे इसको लाइन टू कर देता हूँ। और इसी टाइप से यहाँ पे भी मैंने इसको क्रिएट किया था, देखिए कुछ इस टाइप से यहाँ पे ये क्रिएट किया था। और इसमें भी अगर आप देखें तो तीन टाइप का जो क्रिएट किया, पहले ये छोटा था, फिर ये बड़ा हो गया, फिर ये बड़ा हो गया। तो इस टाइप से हमने क्रिएट किया। और मैंने यहाँ से इस सभी लेयर को बंद कर दें, इसको ऑन करने की रिक्वायरमेंट नहीं होता, आप बंद कर दें। और लाइन टू में भी मैं इसको बंद कर देता हूँ, ये मैंने यहाँ से बंद कर दिया। तो इस टाइप से लेयर का अरेंज किया जाता है। इतना करने के बाद मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ पे कंट्रोल एस प्रेस किया सेव करने के लिए, मैं यहाँ से इसको सेव कर देता हूँ। और इस लाइन को मैं क्या करता हूँ, ये लेफ्ट लाइन को कर देता हूँ, लेफ्ट लाइन, लाइन लेफ्ट, और ये जो है लाइन राइट। ये मैं यहाँ से इसको सेव कर रहा हूँ। इतना करने के बाद हम चलते हैं Character Animator में, यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे उस कैरेक्टर को इंपोर्ट करते हैं। तो ये एक हमारे पास बैकग्राउंड है, मैं बैकग्राउंड को इंपोर्ट कर लेता हूँ पहले। ये एक कैरेक्टर है हमारे पास, जो थ्री कैरेक्टर है, इस कैरेक्टर को यहाँ पे मैं लेके आता हूँ। यहाँ पे लाने के बाद मैं एक सीन्स को क्रिएट करता हूँ। यहाँ पे सीन्स क्रिएट हो गया हमारे पास। ये देखिए कुछ इस टाइप से ये ड्रम के साथ अभी पूरा हिल रहा है बॉडी इसका, लेकिन हम सेट करेंगे और इसके पीछे हम ये बैकग्राउंड सेट कर देते हैं। ये बैकग्राउंड हो गया। अब हमें क्या करना है, इसको जो है हम दिखाना है, तो हम इस पे जाते हैं, इस लेयर को सिलेक्ट करते हैं और हम जाते हैं रिग में। रिग में आने के बाद हम क्या करते हैं, इसके हैंड का रिगिंग करते हैं और पूरा बॉडी को हम स्टे करेंगे जो वहाँ पे हिल रहा था ना हिले। तो हम हैंड, हेड को पे क्लिक करते हैं और इसके हेड को मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको सेट करते हैं। ये पॉइंटर जो है इसको हम बताएंगे ये नेक है, ये यहाँ पे क्लिक कर दिए। ये हमारा जो है जो हेड का पार्ट है ये काम मेरा हो गया। बॉडी में जाते हैं, यहाँ पे राइट हैंड लेफ्ट हैंड है, तो हम क्या करते हैं यहाँ से ओरिजिन पॉइंट सेट करते हैं यहाँ पे, और इसी टाइप से लेफ्ट हैंड में भी हम ओरिजिन पॉइंट को यहाँ पे सेट करते हैं और लेग को यहाँ पे रखते हैं। इसके जो है हम यहाँ पे पॉइंटर सेट करते हैं। ये हमारा पॉइंटर सेट हो गया। और हैंड में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो है एक पॉइंटर लगाता हूँ जो कि हमारा यहाँ पे ड्रैगर लगा दिया, और यहाँ पे इसको बताता हूँ कि ये पॉइंटर है। और इसी टाइप से लेफ्ट हैंड में भी मैं यहाँ पे पॉइंटर लगाता हूँ एक, और इसको यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद क्या करते हैं, मैं इसमें जो है एक और यहाँ पे जो है रिगिंग कर देता हूँ, इसको बोलता है यहाँ पे पॉइंटर, और यहाँ पे जो है बोन्स को क्रिएट कर देता हूँ। और इसी तरह से राइट हैंड में भी जो है एक पॉइंटर यहाँ पे लगाता हूँ और ये क्लिक करता हूँ और इसमें भी बोन्स को मैं क्रिएट कर देता हूँ। ये मैंने बोन्स को क्रिएट कर दिए। उसके बाद क्या करते हैं, मैंने पीछे के वीडियो में भी दिखाया था, इसमें स्वाइप सेट को सेट करते हैं। क्रिएट स्वाइप सेट है, क्रिएट स्वाइप सेट, और इसी टाइप से इस लेफ्ट हैंड में भी क्रिएट स्वाइप सेट करते हैं। स्वाइप सेट करने के बाद क्या करते हैं, हम क्या करेंगे, एक हाथ जो है ऊपर हो तो दूसरा हाथ नीचे हो। इसके लिए हम क्या करते हैं, जो ये इसको हम करते हैं वन और ऊपर वाले को करते हैं थ्री।
उसके बाद थ्री वाला जो है इसको करते हैं वन, इसको थ्री करते हैं यहाँ पे और इसको करते हैं वन। तो ये हमारा जो है एक अल्टरनेट सेट हो गया है। अगर मैं अभी आपको दिखाऊं रिकॉर्ड में जाके, तो ये हमारा है अभी, और मैं अगर वन और थ्री प्रेस करूं, देखिए एक अल्टरनेट ढंग से हाथ इसका जो है ड्रम पे आना शुरू हो गया है, जैसे कि लग रहा है ये ड्रम को बजा रहा है। तो ये हमारा एक पार्ट जो है फिनिश हो गया। अब हमें देखना है कि वो जो लाइन है, लाइन को हम कैसे लेके आते हैं। तो लाइन को लाने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए ये दोनों लाइन है, ये दोनों हमारा लाइन है। तो हमें क्या करना है, यहाँ से अगर बिहेव इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन है साइकिल लेयर का। मैंने ऊपर का दो ऑप्शन बताया हूँ, Auto Blink और ब्रीथ के बारे में पीछे के वीडियो में, और आज मैं बता रहा हूँ साइकिल लेयर के बारे में। मैं यहाँ से ऊपर से नीचे तक पूरा one by one step by step बताऊँगा, और अभी मैं फ़िलहाल साइकिल लेयर के बारे में बता रहा हूँ। साइकिल लेयर का मतलब होता है क्या दोस्तों, अगर मैं Illustrator में थोड़ा सा आपको बताता हूँ। अगर मैं एक न्यू क्रिएट करता हूँ, यहाँ से पेज क्रिएट करता हूँ, तो एक साइकिल के लेयर जो है ऑटोमेटिक बन जाता है। मान लीजिए हम यहाँ से क्या करते हैं, जैसे पानी का इफेक्ट बनाना हो, कुछ कुछ भी लेयर वाइज क्रिएट करना हो, आप चाहते हैं कि पहले ये आए फिर ये आए फिर ये आए, तो इस टाइप का जो क्रिएट होता है वेव में, आप इसी टाइप से यहाँ भी क्रिएट कर लें, उसी टाइप से यहाँ भी क्रिएट कर लें, यहाँ भी कर सकते हैं। तो आप जितना भी लेयर आप क्रिएट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस साइकिल लेयर के थ्रू आप इसको एनिमेट कर सकते हैं। आप चाहते हैं पहले ये आए फिर ये, मतलब पानी के वेव की तरह ये क्रिएट हो, या कोई सामान उसको पे लगाना चाहते हैं तो वहाँ पे साइकिल लेयर के थ्रू ही इसको एनिमेट कर सकते हैं। जैसे धुआं होता है, जैसे धुआं हम छोड़ते हैं फिर ख़त्म हो जाता है, तो इस टाइप का जो कैरेक्टर होता है, इस टाइप का जो animation होता है, वो साइकिल लेयर के ही थ्रू क्रिएट किया जाता है। तो मैं देखता हूँ कैसे करते हैं। तो इसके लिए बिल्कुल ही आसान तरीका है। यहाँ पे हम जाते हैं लाइन पे, ये हमारा लाइन है, यहाँ पे एक क्रिएट करते हैं Trigger को। यहाँ पे मैं Trigger क्रिएट किया है लेफ्ट हैंड पे। तो लेफ्ट हैंड पे जो हम क्रिएट Trigger किए हैं, तो लेफ्ट हैंड पे हम हमारा थ्री है, तो हम इसको रखते हैं थ्री। जब थ्री हैंड नीचे आएगा तो ये यहाँ पे लाइन इस पे आए। उसी टाइप से राइट पे Trigger यूज करते हैं, और राइट वाले पे क्या है, ये थ्री है, तो हम इसको यहाँ पे राइट वाले पे वन है तो हम इसको रखते हैं वन। जब हम राइट हैंड यहाँ पे आए तो ये लाइन यहाँ पे शो हो जाए। तो इस टाइप से हमने इसको भी अल्टरनेट कर दिया। इतना करने के बाद क्या करते हैं, एक और यहाँ पे करने की रिक्वायरमेंट होता है, यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ से साइकिल लेयर को ऐड करते हैं। इसी में, इसमें भी साइकिल लेयर को ऐड कर दिए। अब हम देखते हैं कि यहाँ से रिकॉर्ड में जाते हैं और हम यहाँ पे करके देखते हैं कि क्या हुआ है। अगर वन प्रेस करते हैं, देखिए three one three one three one, आप देख सकते हैं इसका जो है कुछ इस टाइप से लाइन जो है ड्रॉ हो गया है। जब लगता है जैसे यहाँ पे ढोलक बज रहा है, ड्रम, और यहाँ से इस टाइप से शुरू हो रहा है। तो इसका कुछ सेटिंग यहाँ पे दिया हुआ है। आप जैसे अभी बहुत स्पीड में आ रहा है, इसको स्लो करना है तो कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे रिग में जाते हैं। यहाँ से रिग में जाने के बाद यहाँ पे जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए साइकिल लेयर का एक ऑप्शन यहाँ पे आता है और यहाँ पे वन सेकेंड फ्रेम पे आ रहा है, वन फ्रेम पे। तो हम इसको आप घटा बढ़ा भी सकते हैं। मान लीजिए हम इसको कर देते हैं थ्री, मतलब थ्री फ्रेम तक ये चलेगा। इसी टाइप से इसमें भी हम कर देते हैं थ्री। अब यहाँ पे वंस हो रहा है, इसको आप देख सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं या वंस में एक बार में ख़त्म हो जाए। हमें वंस बार में जब आए तभी हम वंस में ही क्लिक करें, जहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट है तो दो बार तीन बार भी कर सकते हैं। यहाँ पे है फिनिश और स्टॉप इमीडिएटली, इसको आप देख सकते हैं। तो हमें इसके बाद इतना करने के बाद हम देखते हैं, आप फिर से रिकॉर्ड में जाते हैं और अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए कुछ यहाँ पे स्लो हो गया ये। तो इस टाइप से जो है इसका जो है यूज कर सकते हैं। उसके बाद मैं अगर यहाँ पे थोड़ा सा कैरेक्टर यहाँ पे इसको स्टे कर देता हूँ। यहाँ पे क्या करते हैं, कैरेक्टर पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे और इसको जो है ड्रम को मैं स्टॉप कर देता हूँ जो हिले ना, और एक यहाँ पे एक यहाँ पे। अभी हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड में जाते हैं। रिकॉर्ड में जाने के बाद अब हमारा जो है कैरेक्टर देखिए कुछ इस टाइप से हिल रहा है, लेकिन ड्रम हमारा जो है फिक्स हो गया है। आप देखिए इस टाइप से क्रिएट हो गया है। और आप, आप यहाँ से रिकॉर्डिंग कर दें। देखिए मैं इसको यहाँ पे रिकॉर्ड कर देता हूँ कुछ इस टाइप से, जो कि ड्रम लगे जैसे बजा रहा है ये कैरेक्टर। तो चलिए मैं यहाँ तक इसको रिकॉर्ड कर दिए और अभी मैं इसको स्टॉप कर दिया और मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से मैं इसकी वॉइस को बंद कर दिया और अब मैं ऑन करके चलाता हूँ इसको। देखिए ये हमारा कैरेक्टर जो है कुछ इस टाइप से क्रिएट हो गया है। उसके बाद आप इसको यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं और अपने वीडियो में जहाँ भी आपको लगाना चाहते हैं वहाँ पे जाके इसको लगा सकते हैं। तो ये था दोस्तों साइकिल लेयर के बारे में, जहाँ पे बिहेवियर दिया हुआ है साइकिल लेयर का। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेके आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।